आप सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, इसके पूर्व के वीडियोज़ में हम कई बार चर्चा किए थे इस बात की कि हम सभी शिक्षकों की एक ई-लर्निंग पासबुक होगी, जिसमें हम जितने भी प्रशिक्षण ले रहे हैं या जो हम एक्टिविटीज़ करेंगे उस अपने ई-लर्निंग पासबुक में दर्ज होती जाएंगी। बहुत सारे हमारे साथी इसे हल्के में ले रहे थे, लेकिन अब वो मूर्त रूप में आ चुकी है। दोस्तों, दीक्षा पोर्टल पे ई-लर्निंग पासबुक हम सभी शिक्षकों की अपलोड कर दी गई है, अपडेट कर दी गई है और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आप अपने ई-लर्निंग पासबुक को दीक्षा पोर्टल पे चेक कर पाएंगे। इस पूरी प्रक्रिया को इस वीडियो में हम समझेंगे। चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा और इस तरह के वीडियोज अगर चाहते हैं कि आपको मिलती रहे तो बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, आपको अपनी ई पासबुक देखने के लिए सबसे पहला जो काम करना होगा वो अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद इसके सर्च बार में लिखना होगा दीक्षा ऐप। दीक्षा ऐप जैसे ही आप लिखेंगे इसमें तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। दीक्षा ऐप जहां डाउनलोड का ऑप्शन आता है वहां पे आपके मोबाइल में अपडेट का ऑप्शन आएगा। आपको हम यही क्लियर कर दें कि जब तक आप अपने दीक्षा ऐप को यहाँ से अपडेट नहीं करेंगे तब तक आपको ई पासबुक नहीं दिखेगा, क्योंकि दीक्षा ऐप को अब अपडेट कर दिया गया है ई पासबुक के साथ। तो आपको यहाँ सिंपली ई पासबुक देखने के लिए दीक्षा ऐप को यहाँ से अपडेट कर लेना। चलिए हम अपडेट पे क्लिक करते हैं। सेम प्रक्रिया आपको भी करनी है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे अपडेट हो रहा है और यहाँ पे इंस्टॉलिंग होने लगी, अपडेट हो चुका है। स्पीड हमको अच्छी मिल रही है। दोस्तों, अपडेट होने के बाद से ओपन का जो ऑप्शन मिल जाता है, हम इस पर क्लिक करके दीक्षा ऐप को ओपन करेंगे। हमने ओपन पे क्लिक कर दिया है और क्लिक करते ही दीक्षा ऐप यहाँ ओपन होने लगा है। और दोस्तों, जो पेज आपके सामने दिखाई दे रहा होगा ये दीक्षा का होम पेज खुल चुका है। अब यहाँ पे एक बात बता दें आपको, अगर आप अपनी प्रोफाइल से पहले लॉग आउट हो चुके हैं तो यहाँ पे जब भी आप अपने प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे राइट कॉर्नर में नीचे की तरफ, तो यहाँ पे लॉगिन करने का ऑप्शन मिलेगा, आप लॉगिन कर दीजिएगा। यदि आप अपनी प्रोफाइल से लॉग आउट नहीं हुए हैं, लॉगिन हैं, तो फिर आपको लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम अपने प्रोफाइल को क्लिक करके अपनी प्रोफाइल को खोलते हैं और देखते हैं क्या परिवर्तन वहाँ पे दिखाई देता है। हमने प्रोफाइल पे अपने क्लिक कर दिया है दोस्तों और हम आ गए अपनी प्रोफाइल में। यहाँ पे आप देख सकते हैं नाम, जो कि पहले भी ऐसा शो कर रहा था, ये नाम है, लेटर आपका ऊपर वाला जो फर्स्ट लेटर है। यहाँ पे देखिए चेंजिंग क्या है, चेंजिंग यहाँ हुई है जो दीक्षा आईडी लिखा है, यहाँ पे ध्यान दीजिए तो लास्ट में यहाँ पे शेयर का ऑप्शन आ रहा है, आप देख सकते हैं ये पहले ये चीज़ नहीं थी। तो एक तो चेंजिंग आपको यहाँ दिख रही है कि यहाँ पे आईडी शेयर करने का ऑप्शन यहाँ आ रहा है। दूसरी चीज़, अब चलिए हम नीचे की तरफ देखते हैं कि नीचे क्या परिवर्तन हुए हैं। दोस्तों, जब आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ प्रशिक्षण आपके सारे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक नई चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी, शिक्षार्थी पासबुक। यही है आपकी ई-लर्निंग पासबुक। और हम इसे ओपन करते हैं, नीचे की तरफ चलते हैं, देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, शिक्षार्थी पासबुक में नौ चीज़ यानी कि नाइन जो एक्टिविटीज़ हैं हमारी वो इसमें दर्ज की गई हैं। और अधिक पे नीचे की तरफ यहाँ क्लिक करके देखते हैं क्या क्या चीज़ें हमारे ई पासबुक में चढ़ चुकी हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने जो निष्ठा का प्रशिक्षण लिया है, ये देखिए ये निष्ठा के प्रशिक्षण है, ये तीनों निष्ठा के प्रशिक्षण है, ये भी निष्ठा का प्रशिक्षण है। इसके अलावा जो इसके पूर्व में हमने उपचारात्मक प्रशिक्षण लिया था, उपचारात्मक शिक्षण का, वो सर्टिफिकेट और चीज़ें आ चुकी हैं। जितनी भी हमने ट्रेनिंग ली है देखिए यहाँ पे दर्ज हो चुकी हैं। तो ये किसके अंतर्गत है? ये सारी चीज़ें नौ चीज़ें जो दिखाई दे रही है, नाइन यहाँ पे दर्ज किया गया है। ये शिक्षार्थी पासबुक यानी कि ई-लर्निंग पासबुक में आपका यहाँ पे दर्ज हो चुका है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इसमें छूटी हुई हैं, तो इसमें बाद में अपडेट हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पे आप जान लीजिए कि आप इस प्रकार से अपने पासबुक को चेक करके और देख पाएंगे कि आपकी कौन सी एंट्री इसमें हुई है, कौन सी अभी अधूरी है। इसके लिए परेशान नहीं होना है दोस्तों, अभी और भी चीज़ें इसमें चेंज होने वाली हैं, इसके लिए आप इंतज़ार कीजिए। लेकिन इस समय आप निश्चित रूप से किस प्रकार से आप अपने पासबुक को देख पाएंगे, इसके लिए आपको बहुत ज़रूरी है कि आप दीक्षा को अपडेट कर लें। और सेम उसी प्रोसेस से अपने प्रोफाइल में जब आएंगे तो नीचे की तरफ आपको दिख जाएगी शिक्षार्थी का पासबुक, और यहाँ पे आप देख लें कि आपके कौन सी ट्रेनिंग्स आपके पासबुक में दर्ज हो चुकी है। तो दोस्तों ये थी अपडेट। नेक्स्ट अपडेट के लिए इंतज़ार कीजिए अगले वीडियो का। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बहुत सारे साथी शिकायत करते हैं कि आपके वीडियोज़ नहीं मिलते हैं, तो आप जो बेल आइकन है दोस्तों जिस पे ऑल लिखा है उसको क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में पहुंचते रहें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।